इस समय दोपार के दो बच रहे हैं और थेखिए कितनी अच्छी दूप है और तीन दिने से लगातार काम चल रहा था इंजियन वाला काम तो वहां पे जो है कुमा खोद के फिर उसके बाद उसमें पाइम डाल के पाड़ दी हैं और फिर उसके बाद जो है मोनोब्लाग भी ल जो डीजल था जो इंजन था उसको भी बनवाएं मिस्त्रिय आये थे और सारा कुछ हो गया है बस उसमें जो है कनेक्शन लाइट के कनेक्शन लगना बाकी है बाकी चलिए आपको दिखाते हैं कि रूम में जो माटी थी बिच्छा भी दी है पुरा डाल दी है और पहले से क कुछ है कि अब जून आने वाला है तो पहले से यह लोग जो है नफिकाजें इस है कि घょख हुआ है क्योंकि अब जून आने वाला है तो पहले से लोग जो है हमें लगर आए कि संड़ का बीया डाले हैं क्योंकि जो बीया सिर्फ होते हैं रोपते हैं लोग तो उसमें जो है सिर्फ बीया ही करते हैं देखे रहा पूरा अपना दीजल का हों यह तकत है और देखे पूरी माठी डाल देएं देखे पहले से रोम जो है साफ हो गया है और यह रहा इंजर आप देखे मिट्टी डाल देएं तो कैसा हो गया है थोड़ा देरा दिख रहा होगा की यहीं है मोनो ब्लच और इसमें पंक्ञा सेथा अब यह मोनो ब्लच लग गया है सूचे देखे कि समय सेबल पाइम पर लगा देए और देखे यह है मोनो ब्लच डब्बा पूरा लूबी कंपनी का है और देखे पंक्क winners निकाल दक है यह विद्ध निया लगा है और देखिए रूम का पुरा जहाला वला भी बहुत जादे था पूरा साप कर दें जो लोग हमारी वीडियो देखें अंगे कितना रूम था गंद देखिए पूरा जो ए सफाई होगे और काफी पहले से अच्छा भी हो गया समान भी ते पहले तो पूरा मॉठीक हुआ था और पूरी जहार लग भी आप जो है बहुत सही हो गया है कि कितना सौप्ट हो गया है और जो है मौनु ब्लाग जो है काफी दिनों से चला नहीं था तो कल उसमें जो है उस दिन जो है तेल डाले है और सारा काम तो हो गया है बस यहीं है कि कनेक्शन लाइट के कनेक्शन हो जाए फिर उसके बाद काम सभी लोग जो है डाल दी है और इसमें संडे वाली बीया लोग डाल रहे हैं और जब हमारा भी मोटर चनने लगेगा मोनु बलाग से पानी जबाने लगेगा तब उसके बाद हम लोग जो भी खेतों में बीया डाल देंगे क्योंकि समय भी हो गया और देखी कितनी अच्छी दूप है और कई दिनों से इसी में काम में पड़े वे हैं और जितना जल्दी हो सके काम हो जाए तो वीडियो अच्छी लगेगा तो लाइक करिएगा और नया चैनल पर हैं तो सस्क्राइब करिएगा और कोई सुझा होगा तो कमेंट में जरूर बताएगा तो तक लिए बाए बाए